आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो इस क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है, एक salt गिवन है एम एक्स टू, जिसका van\'t Hoff factor हमें पता है कितना है टू, और हमें क्या बताना है degree of dissociation for this solution. ठीक है, जो ये भी सॉल्यूशन जो भी होगा इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन यानी कि अल्फा वैल्यू कितनी होगी वो हमसे पूछी गई है। तो देखो अगर हम van\'t Hoff factor की बात करें, van\'t Hoff factor इसको हम किससे डिनोट करते हैं, आई से। तो देखो हमारे पास van\'t Hoff factor का एक फॉर्मूला होता है I equals to one plus N minus one into alpha. ये अल्फा क्या होता है हमारा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, और एन क्या है हमारे नंबर ऑफ आयंस। ऑलराइट, अब देखो ये जो हमारा salt है एम एक्स टू, अगर हम लोग इसको ब्रेक करेंगे तो ये कैसे ब्रेक होगा हमारा एम टू प्लस और टू एक्स माइनस में, इसी टाइप से ब्रेक होगा। तो इसमें हमें टोटल आयंस कितने मिलेंगे, देखो टू एक्स माइनस और वन एम टू प्लस के, तो टोटल आयंस हमें कितने मिल जाएंगे थ्री। ठीक है, तो एन की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ से थ्री, और आई की वैल्यू हमें van\'t Hoff factor की वैल्यू दे रखी है टू, तो यहाँ से two equals to one plus N minus one मतलब कि three minus one into alpha. तो यहाँ से अल्फा हमारा कितना हो जाएगा, देखो टू माइनस वन हो जाएगा वन बाय टू, मतलब अल्फा कितनी आ जाएगी ज़ीरो पॉइंट फाइव। ठीक है, अल्फा की वैल्यू कितनी आ रही है ज़ीरो पॉइंट फाइव, जो हमसे पूछी गई थी। तो ऑप्शंस में देखें तो अपना करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हो जाएगा अपनी zero point five, option number one.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।